कुछ लोग अमीर होते हैं और कुछ लोग अमीर दिखते हैं। इस बात पर निर्भर नहीं करता है कि आप कितना पैसा कमाते हैं। अच्छा मोबाइल फोन ले लिया, अच्छे इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स ले लिए, अच्छी कार ले ली, लाइबिलिटीज को अपनी एसेट समझते हैं। दोस्तों नमस्कार। एक कहावत तो आपने सुनी होगी कि जिनकी रही भावना जैसी, प्रभु मूरत देखी तिन तैसी। आप जिस व्यक्ति विशेष के बारे में ना अपने मन में जैसी भावना बना लेते हैं, आपको व्यक्ति वैसा ही दिखाई देता है जैसी भावना आपके मन में है। इसीलिए ज़रूरत है कि हर चीज़ के प्रति एक सकारात्मक भावना उत्पन्न करने की। यही बात पैसे पर लागू होती है। जिस तरह का विचार आप अपने मन में रखते हैं पैसे के बारे में, वैसे ही पैसा आना और ना आने की जो लाइन है वो डिसाइड होती है। सबसे पहले आपको यदि जीवन में अपार पैसा कमाना है, अमीर बनना है, धन का संचय करना है, धन को आगे बढ़ते हुए देखना है, तो आपको पैसे के साथ अपने रिलेशन को बेहतर करना होगा, अच्छे रिलेशन डेवलप करने होंगे। कहते हैं ना कि जिससे रिलेशन अच्छे होते हैं उन्हीं से मेलजोल ज़्यादा होता है, उन्हीं से घर परिवार का मिलन ज़्यादा होता है, उन्हीं के साथ हम प्रोग्रेस अच्छे तरीके से कर पाते हैं। तो यहाँ सबसे पहली बात है combine your and your money growth. Friend ध्यान रखिएगा, पैसा केवल उस व्यक्ति के पास आता है जिस व्यक्ति के अंदर पैसा कमाने की योग्यता और क्षमता होती है। और जो व्यक्ति केवल पैसा कमाता है और उसको संचय करता रहता है, निवेश करता नहीं है, वो व्यक्ति कभी भी अपने पैसे को बढ़ा नहीं पाता। तो आपको दो चीज़ों पर काम करना है। एक तो अपनी योग्यता, अपनी काबिलियत में इजाफा करना, जिसका तरीका क्या है, आप नई स्किल सीखें, आप नई नई चीज़ों का अध्ययन करें, आप मोटिवेशनल वीडियोस देखें, बिजनेस वीडियोस देखें, बिजनेस में क्या नया ट्रेंड चल रहा है उसके बारे में समझें, आपका कॉम्पिटिटर किस तरह से बिजनेस में ग्रोथ कर रहा है उसकी Strategie को समझते हुए उसे बेहतर Strategie मार्केट में लेकर आएं। साथ-साथ जो पैसा आप अपने व्यापार में या जॉब से कमाएं उस पैसे को भी पैसा कमाने पर लगाएं। मतलब आप तो खुद डेवलप मतलब आप तो खुद डेवलप हो ही रहे हैं, साथ ही साथ आपने अपने पैसे को भी फलने फूलने का मौका दिया। और वो कैसे होता है, अपने पैसे को सही तरीके से कैलकुलेटेड रिस्क के माध्यम से इन्वेस्ट करना शुरू करें। अब समस्या क्या है कि लोगों के मन में एक विचार आता है कि भाई इन्वेस्ट कहाँ करें। आप share market में इन्वेस्ट कर सकते हैं, आप एफडी कर सकते हैं, आप गोल्ड में निवेश कर सकते हैं, आप प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट कर सकते हैं, या ऐसी चीज़ों में इन्वेस्ट कर सकते हैं जिनसे आपको अर्निंग आना शुरू हो जाए। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप भी ग्रो करें और आपका पैसा भी ग्रो करें। नो द रियल फैक्ट, एक बात को अच्छे तरीके से समझ लीजिएगा, money कांट बाय हैप्पीनेस, ये बात आपने कई बार सुनी होगी और इस पर आपका विचार क्या है या आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ कि पैसा क्या सब सुख सुविधाएं या खुशी खरीद सकता है, हाँ या ना, या आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ। ध्यान रखिएगा, जीवन में खुश होना इस बात पर निर्भर नहीं करता है कि आप कितना पैसा कमाते हैं। आपकी खुशी इस बात पर निर्भर करती है कि आप अपने बारे में कैसा महसूस करते हैं, आप अपने अंदर के संसार में कितना डूबते हैं, अपने संसार के बारे में कितना अध्ययन करते हैं और कितना खुशी के लिए अपनी ज़रूरतों को और कितना खुशी के लिए निरंतर तत्पर रहते हैं। पैसे से खुशी नहीं खरीदी जा सकती, वरना दुनिया के सारे अमीर लोग खुश होते और सारे गरीब लोग दुखी होते। इस बात पर आपका क्या विचार है मुझे कमेंट में लिखकर जरूर बताएँ। अगली महत्वपूर्ण बात यह है कि पैसा तो हर व्यक्ति कमाना चाहता है, धन दौलत शोहरत हर व्यक्ति चाहता है, लेकिन वो करे कैसे? तो यहाँ एक बात को समझ लीजिएगा कि अपनी लाइफ में यदि अपार सफलता पाना चाहते हैं, बेशुमार धन चाहते हैं, तो 10 साल का एक निश्चित गोल बनाएं। लॉन्ग टर्म प्लानिंग इसको हम लोग बोलते हैं, और लॉन्ग टर्म प्लानिंग को भी छोटे-छोटे हिस्सों में बांट दें। अगले 5 साल का गोल क्या होगा, 3 साल का गोल क्या होगा, 1 साल का गोल क्या होगा, और ये एक साल में जो 12 महीने हैं, 6 महीने का गोल क्या है, 3 महीने का गोल क्या है, 1 महीने का गोल क्या है, 7 दिन का गोल क्या है और रोजाना का गोल क्या है। वो कहते हैं ना कि जब छोटे-छोटे कदम बढ़ाना आप शुरू करते हैं तो पता चलता है कि बहुत बड़ी दूरी आप तय कर चुके हैं, और मुड़कर देखते हैं तो एक मीलों का फासला आप तय कर चुके होते हैं। ये ताकत है छोटे-छोटे स्टेप्स की। इसीलिए लॉन्ग टर्म गोल के साथ-साथ शॉर्ट टर्म गोल जरूर बनाएँ कि आपको कितनी प्रोग्रेस करनी है कि आप अपने लक्ष्यों को आसानी से हासिल कर सकें। और वो लक्ष्य कुछ भी हो सकता है, किसी का 10 करोड़, किसी का 50, किसी का 100, किसी का 1000 और किसी का लाख करोड़, और किसी व्यक्ति का 1 करोड़, किसी व्यक्ति का केवल ये होता है कि भाई मैं अपनी लाइफ में अपनी ज़रूरतों को पूरा कर लूं। तो बड़े लक्ष्य बनाएँ, समयबद्धता के साथ बनाएँ और उनको हासिल करने के लिए छोटे-छोटे लक्ष्यों में उनको डिवाइड कर दें। अब देखिए यहाँ पर एक बात समझना बहुत जरूरी है कि बड़े लक्ष्य तो आपने बना लिए, 10 वर्ष में क्या होंगे, 5 वर्ष में क्या होंगे, 3 वर्ष, 1 वर्ष, मतलब पर डे का आपने गोल बना लिया, लेकिन उस गोल को हासिल करने के लिए आपकी वर्तमान में वास्तविक स्थिति क्या है यह समझना बहुत जरूरी है। उसके लिए करना क्या है, कैलकुलेट योर नेटवर्थ। आपको यह पता होना चाहिए कि आज की डेट में मेरी नेटवर्थ कितनी है, और नेटवर्थ का मतलब क्या है, आपकी जितनी भी एसेट्स हैं, मनी मेकिंग एसेट्स हैं, फिक्स एसेट्स हैं, वेरिएबल एसेट्स हैं, उन सबको कैलकुलेट करो। आपका मकान कितने का है, आपकी गाड़ी कितने की है, आपके पास फैक्ट्री कितनी बड़ी है, आपका ऑफिस कितना बड़ा है, उसमें क्या-क्या इंफ्रास्ट्रक्चर है, हर वो चीज़ जो आपकी संपत्ति के रूप में आपके पास है, चाहे वो नगद संपत्ति हो या फिक्स एसेट के रूप में हो, उसकी कैलकुलेशन कीजिए कि मेरी टोटल एसेट कितनी है। जब आप अपनी टोटल एसेट्स को कैलकुलेट करेंगे तो आपको आपके नेटवर्थ का पता लगेगा कि वर्तमान में मेरी नेटवर्थ इतनी है, इसके हिसाब से अगले 10 साल में यदि मुझे इतनी नेटवर्थ तक पहुंचना है तो उसको कैसे कैसे प्लान मुझे करना होगा। साथ साथ ये भी बहुत जरूरी है कि आप अपनी वास्तविक वेल्थ को जानें। फ्रेंड्स, बहुत सारे लोग ना लाइबिलिटीज को अपनी एसेट समझते हैं। जैसे उन्होंने एक अच्छा मोबाइल फोन ले लिया, अच्छे इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स ले लिए, उन्होंने एक अच्छी कार ले ली जिसका प्रयोग वो पर्सनल लेवल पर कर रहे हैं, तो ये आपकी real wealth नहीं होती। real wealth में आपकी एजुकेशन, आपकी एसेट्स, आपकी फाइनेंशियल पावर, आपकी लिक्विडिटी, आपकी इन्वेस्टमेंट्स, ये सारी चीज़ें आती हैं। तो real wealth की कैलकुलेशन ज़रूर करें ताकि आपको वास्तविक स्थिति का पता हो।
और लाइबिलिटीज को माइनस कर दें। अब लाइबिलिटीज क्या है, किस किस व्यक्ति के कितने पैसे देने हैं, कितना बैंक लोन है, कितनी ईएमआई है और कौन सी ऐसी चीजें हैं जो लाइबिलिटी के रूप में आपके ऊपर है। मतलब लाइबिलिटी का मतलब उन चीजों पर आने वाले समय में खर्चा होने वाला है, उससे कोई income होने वाली नहीं है और वो केवल डेप्रिशिएटिंग वैल्यू पर ही होंगी। जैसे कार अगर आप पर्सनल यूज के लिए कर रहे हैं तो आपकी कार एक डेप्रिशिएटिंग एसेट है, एक तरह से लाइबिलिटी के रूप में आपके पास है। नेटवर्थ को आपने कैलकुलेट कर लिया, real wealth को आपने कैलकुलेट कर लिया, अब जरूरत है आपको पर आवर के हिसाब से आपकी क्या income है, इस बात को समझना। मतलब एक घंटे के समय की आपकी जीवन में कितनी बड़ी वैल्यू है, फाइनेंशियल वैल्यू है, इसको कैलकुलेट करना। इसको मैं एक एग्जाम्पल के रूप में बताता हूं। मान लीजिए आपकी सैलरी साठ हजार रुपये महीना है, इसका मतलब पर डे की जो वैल्यू है वो दो हजार रुपये है। अगर आप एक दिन में दस घंटे काम करते हैं तो per hour two hundred rupee value है। अब आप जब कोई भी चीज खरीदेंगे ना तो उस वैल्यू के हिसाब से ये कैलकुलेट कीजिए कि इस चीज को खरीदने में मेरे कितने घंटों की मेहनत इन्वेस्ट हो रही है या खर्च हो रही है, ये लाइबिलिटी के रूप में मैं इन्वेस्ट कर रहा हूं। ये कैलकुलेशन जब आप कर लेंगे तो आपको पता लगेगा कि आपकी आवरली income के हिसाब से वो चीज खरीदना आपके लिए वेल्दी है या नहीं, वो चीज खरीदना आपके लिए लाभदायक है या नहीं। इसको एक एग्जाम्पल के रूप में बताता हूं। मैंने कहा कि भाई आपकी income है साठ हजार, इसका मतलब पर डे आपकी दो हजार रुपए की income है और एक दिन में दस घंटे आप काम करते हैं तो दो सौ रुपए पर घंटे के हिसाब से आप काम कर रहे हैं। अगर आप डेढ़ लाख रुपए का या मान लीजिए एक लाख बीस हजार रुपए का मोबाइल फोन खरीदना चाह रहे हैं तो इसका मतलब आपको दो महीने की सैलरी उसमें इन्वेस्ट करनी पड़ेगी। मतलब अब आप सोचिए कि क्या वो एप्पल का आईफोन दो महीने की सैलरी के इक्विवेलेंट वर्थ आपके जीवन में रखता है या नहीं। इसी बात पर निर्भर करेगा कि आपकी भविष्य में क्या वैल्यू होने वाली है। यहां पर एक बात समझ लीजिएगा, कुछ लोग प्रोफेशनल होते हैं और उनको उनके आवर्स के हिसाब से पैसा मिलता है, तो वो अपनी मंथली कैलकुलेशन उसी हिसाब से कैलकुलेट कर लेते हैं। जैसे मान लीजिए आप एक मोटिवेशनल स्पीकर हैं और आपको एक सेशन के एक लाख रुपए मिलते हैं और वो सेशन दो घंटे का होता है, इसके हिसाब से पचास हजार रुपए घंटे की आपकी वैल्यू हो गई कैलकुलेशन के हिसाब से, फाइन। लेकिन यदि आप पूरे महीने में तीस दिन आठ घंटे ये काम नहीं कर रहे हैं पचास हजार की वैल्यू से, तो वो वैल्यू पचास हजार नहीं कहलाएगी। आपकी एक्चुअल वैल्यू होगी कि पूरे महीने में आपने कितनी अर्निंग की, कितने नंबर ऑफ आवर्स काम किया, उसकी कैलकुलेशन के आधार पर निकलेगा कि आपकी वैल्यू पाँच हजार पर आवर है, दस हजार पर आवर है, पचास हजार पर आवर है या लाखों रुपए पर आवर है। तो यहाँ ये बात समझना बहुत जरूरी है कि जब आप कोई भी चीज़ खरीदने जा रहे हैं, उस चीज़ को खरीदने के एवज में आपने कितने घंटे की मेहनत डिवोट कर दी उसमें। अब यदि लाइफ में अपार धन आप कमाना चाहते हैं तो आपको एसेट्स और लाइबिलिटीज के बीच का डिफरेंस पता होना चाहिए। कहते नहीं कि कुछ लोग अमीर होते हैं और कुछ लोग अमीर दिखते हैं। इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप अमीर दिखते हैं या नहीं, फर्क इस बात से पड़ता है कि क्या आप अमीर हैं। बहुत सारे लोगों को आपने देखा होगा उनके पास अपार धन है, लेकिन उसके बावजूद भी वो बड़ा सिंपल एंड सोबर रहते हैं।
उनको वो कोई ब्रांडेड शर्ट नहीं पहनते या वो कोई इस तरह के शो ऑफ नहीं करते जिससे लगे कि हाँ ये व्यक्ति बहुत अमीर है। साउथ इंडिया में अगर आप जाएंगे ना तो आपको मैक्सिमम लोग रिच मिलेंगे, लेकिन उन वो इतनी सिंपल और सादगी से रहते हैं कि आप अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते कि व्यक्ति कितना पैसे वाला होगा। लेकिन छोटे शहरों में अगर आप जाएंगे तो वहाँ शो ऑफ की लाइफ चलती है। लोग ऐसी चीज़ें ले लेते हैं जो उनको पालना, जिनको रखना उनके लिए आसानी से संभव नहीं हो पाता, और वो हमेशा शो ऑफ के माध्यम से ये दिखाते हैं कि भाई मैं इतना रिच हूँ। महंगी वॉच, महंगे गॉगल, महंगे कपड़े, महंगे शूज़, महंगा मोबाइल फ़ोन, महंगी कार, ई एम आईज पर उनका ट्रैक चल रहा होता है। और कई बार तो ऐसा होता है कि अगर दो महीने भी income नहीं आई तो ई एम आई तो छोड़िए, उनका खुद का खर्चा जो मंथली ओवरहेड है वही बियर करना बहुत मुश्किल हो जाएगा। उनका सर्वाइवल बिना income के दो महीने भी नहीं होने वाला। तो ऐसे लोग अमीर दिखाई देते हैं, नकली अमीर होते हैं। तो आपको ये देखना है कि कौन-कौन सी आपकी एसेट्स हैं और कौन-कौन सी लाइबिलिटीज। हर वो चीज़ जो आने वाले समय में आपकी income में इजाफा करे या उस चीज़ की वैल्यू एप्रिशिएट होती रहे, वो सारी एप्रिशिएटिंग एसेट हैं। और हर वो चीज़ जो आपको income के रूप में कुछ कमा के नहीं देती, बल्कि आपकी आने वाले समय में उस चीज़ की वैल्यू भी डेप्रिशिएट होती है, वो सारी लाइबिलिटीज़ हैं। तो एसेट्स और लाइबिलिटीज़ के बीच में डिफरेंशिएशन समझना बहुत ज़रूरी है। अगर आप ये सारी चीज़ें समझ लेते हैं और अपने जीवन में डिसिप्लिन के साथ कंसिस्टेंसी से इसका अनुकरण करते हैं तो आप कम समय में बहुत अधिक पैसा इकट्ठा कर सकते हैं और अमीर बन सकते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले तो पैसे के बारे में अपने विचारों को बदलें, सकारात्मक विचारों के साथ आगे बढ़ें और अपनी योग्यता, अपनी काबिलियत में इजाफा करें और पैसे से पैसा बनाने का प्रयास करें। यदि आपके मन में कोई भी प्रश्न है तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। मैं डॉक्टर Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।